दोस्तों सांपों का नाम सुनते ही मन में एक अजीब सा डर बेट जाता है ऐसा अभास होता है कि मानों सांप अभी पेरों पर काट लेगा बैसे एठारा पुराणों में सांपों के संबन्द में विस्तार से बताया गया है इसमें बताया गया है कि सांप आठ कारणों से मनुष्य को डस्ते हैं जाने अंजाने में सांप पर पेर पढ़ने पर पुरानी दुश्मनी यानि की बदला लेने के कारण एहंकार के चलते भूक या भे की दशा में विश के वेक के कारण बच्चों की सुरक्षा के लिए या काल से प्रेरित होकर साप मनुष्य को डसते हैं बैसे कारण जो भी हो किन्तु शास्त्रों के अनुसार सर्पदंश से मिरत व्यक्ति अधोगति को प्राफ्ट होता है कहने कार्थ यह है कि ऐसे व्यक्ति को मनने के बाद मौक्ष नहीं मिलता बलकि उसे कुछ मिलता है तो वो मिलती है प्रेत योनी और इस योनी में उससे तब तक भटकना पड़ता है जब तक कि परमात्मा दुआरा प्रदत उसकी आयू पूरी नहीं हो जाती विसे आज के इस वीडियो में हम आपके लिए नागों से जूड़ी कुछ इसी ही रोचक जानकारिया लेकर आये हैं आज हम आपको बताएंगे एक इसी अध्भुत युक्ति जिसके बाद सापों को लेकर आपका भैस सदा सदा के लिए समाप्त हो जाएगा आज के बाद कभी कोई साप आपको ना तो काटेगा और ना ही कभी आपको सपने में आकर डराएगा और तोराप पर कभी काल सर्प दोश का दुश प्रभाव भी नहीं होगा ना थी हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर केसे सपेरे सापों को अपने वश में करके उनसे भाती-भाती के कारी करवा लेते हैं और भी बहुत कुछ लेकिन गता शुरू करने से पहले यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्स्क्राइब वीडियो को लाइक वश शेर नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए ताकि आगे भी आपको महान सनातन धर्म से जुड़ी यसी ज्यान वर्धक वरोचक जानकारिया प्राप्टो होती रहें नमस्कार और एक बार फिर स्वाकते आप सभी का आपके अपने वीडियो कलेश यूडियूब चैनल पर महर्शी कश्यप की पतनी कद्रू ने एक हजान नाक पुत्रों को जन्म दिया उन्हें हम शेशनाग, वासुकी, पद्म, महापद्म, तक्षक, खुली, करकट वा शंकनाग के नाम से जानते हैं इनमें शेशनाग सबसे प्रमुख हुए इन्ही कि शैया पर भगवान विश्नु विश्राम करते हैं इतना ही नहीं अपितु विश्नु जी जब शिरी राम का उताल लेकर धर्ती पर आए तब शेशनाग लक्षमन का उताल लेकर उनके साथ आए और जब प्रभुक क्रश्न बनकर आए तब भी वे बलराम के रूप में उनके साथ आए इसी प्रकार से वासुकी है जिने देवादी देव महादेव ने अपने गले में धारन किया है और बाकियों ने भी भारत भूमी पर अलग-अलग स्थानों पर राज किया कहते हैं आज का तक्षि शीला पोरानिक काल में राजा तक्षक का ही राजी हुआ करता था लेकिन दोस्तों उन सभी सापों में सब के सब अच्छे नहीं थे कुछ तो अती दूष्ट प्रवत्ती के थे उनके प्रकौप से मनुष्य तो क्या यहां तक की देवता और असुर भी भैवित रहते थे अताहा उनके बुरे करत्यों की सजा उन नागों को भी भूबनी पड़े जिनका इसमें कोई दोश नहीं था चलिए जानते हैं कैसे यह बात महाभारत काल की है जब जन्मजे को यह पता चला कि उसके पिता राजा परिक्षित की मरत्यू तक्षक नाग के डसने से हुई तब उसने प्रतिशोत के चलते विश्व के सभी सापों को मानने का निश्य किया इसके लिए उसने विशन यग्य करवाया नाग दाह यग्य इसमें रिश्यों दुआरा एक विशेस प्रकार का मंत्र बोला जाता जिससे की साप मंत्री शक्ती से आकरशित होकर यग्य कुंड में गिरने लगते यह यग्य बहुत समय तक चलता रहा जिसमें कई साप काल की भेंट चड़ गए इस सब के बावजूद भी कुछ शक्ती शाली नाग आसानी से यग्य कुंड में नहीं गिरे उनमें से एक थे करकोटक दरसल करकोटक पराकरमी होने के साथ साथ महादेव के परमभक्त थे अताहा उन्होंने उज्जेन इस्थित बारा जूतिल लिंगो में से एक बाबा महाकाल की शरंड ली पल स्वरूपुन पर नागदाह मंदर की शक्ती का कोई असन नहीं हुआ वैसे जिस इस्थान पर नागदाह यग्य हुआ वो इस्थान उज्जेन के पास नागदा शहर इस्थित नाग टेकरी के नाम से आज भी विक्याद है इतना ही नहीं अभी तु जहां करकोटक ने महाकाल की स्थूती की वो इस्थान उज्जेन में हरसिद्धी माता मंदिर के प्रांगण में करकोटेश्वर के नाम से विक्याद है अब बारी तक्षक की थी रिश्यों ने जैसे ही तक्षक के नाम के आहूती देना प्रारंब की वैसे ही वो अपनी जान बचा कर भागा वो देवराज इंद्र की शणना गती हो गया तब मजबूरी में इंद्र को उसे संरक्षन देना पड़ा किन्तु जब रिश्यों को अपनी दिव्वी दरश्टी से इसका भान हुआ तो उन्होंने तक्षक के साथ साथ इंद्र के नाम की भी आहूती देना प्रारंब की इससे भैबीत होकर इंद्र ने तुरंत ही तक्षक का साथ छोड़ दिया पल स्वरूप तक्षक मंतर की शक्ती के प्रभाव से यग्यकुंड के समीब जा पहुँचा परन्तु इससे पहले कि वो यग्यकुंड में स्वाहा होता एक चमतकार हुआ दरसल हुआ यूँ कि उस समय जन्मजे से भेट करने के लिए आस्तिक नाम के बालक पधारे वैसे कहने को तो आस्तिक अभी बालक थे किन्तु ग्यान और प्रतिभा में वे बेहद ही विशिष्ट थे कहते हैं उन्होंने साक्षात महादेव से ग्यान लिया था उनकी माता का नाम था मंचा जने आज हम मंचा देवी के नाम से पूछते हैं मंचा देवी सभी नागों की बहन वा कद्रू की पुत्री थी उनके धर्म पिता भगवान शंकर थे अताह जब जन्म जने प्रसन्न होकर बालक आस्तिक को कुछ मांगने को कहा तब उन्होंने राजन से यग्य बन करने का निवैदन किया तदन्तर वचन बद्दता के कारण राजा को इसाही करना पड़ा इस पर जो नाग जिंदा बज गए वे अपने भांजे आस्तिक से अती प्रसन्न हुए उन्होंने उन्हें मन चाहा वर मांगने को कहा तब उस बालक ने उन नागों से लोगों को भय मुक्त करने का वचन मांगा इस पर नागों ने प्रसन्न होकर कहा ए मुनिश्रिष्ट हम तुम्हें वचन देते हैं आज के बाद जो कोई भी मनुश्य आपके नाम का इस्मरन करेगा वो सदेव नागों के भय से मुक्त रहेगा हम उने कभी कोई छती नहीं पहुँचाएंगे और दोस्तों तब से लेकर आज तक लोग ओ मास्ती के नमा का जब करके स्वयम की सांपों से रक्षा करते हैं वैसे जिस दिन यह घटना घटी वो दिन पंचमी का था इसलिए सुफलक्ष में नाग पंचमी मनाई जाती है विज्ञान कहता है कि सांप सुन नहीं सकते वो केवल कंपन के सहारे ही श्रोवेण का अनुभव करते हैं लेकिन विज्ञान को क्या पता कि मंतरों में दिव्वी शक्तियां होती है भले ही ये मंतर उनके कानों तक ना पहुँचे परन्तु मंतर शक्ती से ये तुरंती ही अपना क्रोध त्याग शांत होकर अपना रास्ता बदल लेते हैं आज भी कई लोग रात बिरात सफर करते समय या खेत में काम करते समय इस मंतर का उच्चारण करते हैं ताकि वे किसी प्रकार की हानी से सुरक्षित रह सके और तोर कई लोग इसी खतरनाग जगाहों पर रहते हैं जहां पर सांपों का प्रुपोब हमेशा बना रहता है अता है इसे में लोग अपने घरों के बाहर ओमास्ती के नमाह लिख देते हैं जिससे कि सांप उक्तिस्तान से हमेशा हमेशा के लिए दूर चले जाते हैं इतना ही नहीं अभी तु जिस व्यक्ति की कुंडली में काल सर्पदोश हो वो व्यक्ति 41 दिनों तक यदि इस मंत्र की एक माला का प्रती दिन जप करे तो उसकी कुंडली से काल सर्पदोश सदा सदा के लिए समाप्त हो जाता है 37 उसे सांपों के भयावा सपने भी आना बंध हो जाते हैं वैसे जब कोई व्यक्ति सांपों के प्रती आस्था रखता है तो उसे कभी किसी भी दशा में सांपों को मारना नहीं चाहिए अन्यता कभी ना कभी उसे या उसकी अगली पीडी को अपने जीवन में भारी संकटों का सामना वश्य ही करना पड़ेगा यदि आपने कभी ऐसा किया है तब तो ये मंत्र आपके लिए भी कल्यानकारी सिद्ध हो सकता है विशेश कर ये मंत्र तक्षक जाती के लोग यानि की सपेरा समुदाई के लोगों दुआरा विशेश रूप से प्रियोग किया जाता है और ना सिर्फ ये मंत्र अपितू इन लोगों के पास कई ऐसे मंत्र है जिसकी सहायता से ये नागों को अपने वश में कर लेते हैं कहते हैं प्राचीन काल में सर्प दंश से मरत वेक्ती के शव को जलाया नहीं जाता था अपितू वे लोग शव को लकडी के बेड़े पर रखकर नदी में प्रवाहित कर देते थे फिर ऐसे में जब किसी काल बेले की दरश्टी इस पर पढ़ती थी तो वो अपने मंत्र शक्ती से अभी मंत्रित कोडियों को चारो दिशा में फेक देते थे फिर उन कोडियों की साहिता से वो सांप जिसने उक्तो को डसा था कहीं भी हो उस इस्तान पर पहुँचकर मरत शव से अपना विश्चूस लेता बल सोरुप वो वेक्ति पुनहा जिवित हो उकता इतना ही नहीं अपितु नागों ने अब तक कई लोगों को धन्वान भी बनाया है आप सोच रहे होंगे कैसे तो आईए हम आपको बताते हैं इतना तो आप सभी जानते ही हैं कि नाग जमीन के अंदर रहते हैं और हीरे जवारात स्वन इत्यादी से भरे भंडार भी जमीन के अंदर ही होते हैं कहते हैं ये नाग इस धन क्या निधियों के रख्षक है इसलिए इन्हें निधी पती भी कहा जाता है अब एसे में जो लोग धन चाहते हैं कि फिर इनकी साथ पुष्टे भी बेठे बेठे खाती है तो दोस्तों ये थी जानकारी नागों और सपेरों के संबन्द में आशा करते हैं आपको हमारा प्रस्तुती करणवा प्रयाद जरूर अच्छा लगा होगा आपने हमें इतने प्रेम से सुना इस सब के लिए आपका बहुत बहुत आभार हम जल्दी ही मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार